नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
प्रखंड आपूर्ति पदाधिकारी पद पर आवेदन के लिए एक सप्ताह तिथि बढ़ी। Jharkhand High court के जस्टिस राजेश शंकर की अदालत में स्नातक स्तरीय संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा में प्रखंड आपूर्ति पदाधिकारी के पद पर नियुक्ति के लिए उम्र में छूट की मांग वाली याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के बाद अदालत ने वैसे अभ्यर्थियों को नए विज्ञापन के तहत आवेदन देने की छूट दी है जिन्होंने वर्ष 2019 में निकले विज्ञापन में आवेदन दिया था। यानी पूर्व में विज्ञापन के तहत अधिकतम उम्र सीमा निर्धारण की तिथि 1 अगस्त 2010 के तहत जिन्होंने आवेदन दिया था वह वर्तमान में निकले विज्ञापन में भी आवेदन दे सकते हैं। अदालत ने इस मामले में जेपीएससी और राज्य सरकार से जवाब मांगा है। मामले में अगली सुनवाई के लिए 14 मार्च की तिथि निर्धारित की गई है। अदालत ने अपने आदेश में कहा है कि जेपीएससी इन अभ्यर्थी के लिए आवेदन देने की तिथि 18 फरवरी तक बढ़ाएगा, जिसकी सूचना राज्य के चार अखबारों में जारी की जाएगी। Jharkhand में 16 फरवरी को बारिश। मौसम विभाग के अनुसार पश्चिमी विक्षोभ के कारण 16 फरवरी को फिर राज्य में बारिश की संभावना है। इस दौरान राज्य में कहीं-कहीं हल्की बारिश की संभावना है। इसका असर राजधानी Ranchi में भी रहेगा। यहाँ भी सुबह में मौसम साफ रहेगा, वहीं दोपहर बाद आंशिक बादल छाए रहेंगे। बता दें, पश्चिमी विक्षोभ के कारण 9 और 10 फरवरी को Jharkhand में मौसम का मिजाज बदला था। इसके बाद एक बार फिर 16 फरवरी को बारिश की संभावना है। 15 फरवरी के दोपहर बाद से ही मौसम में बदलाव दिखने लगेगा। लोहरदगा के जंगल में नक्सलियों को घेरने 400 जवान घुसे। गुमला पुलिस ने भाकपा माओवादी के रीजनल कमांडर 15 लाख के इनामी रविंद्र गांझू व उसके दस्ते को घेरने के लिए गुमला व लोहरदगा के सीमावर्ती जंगल में घेराबंदी शुरू कर दी है। सूत्रों के अनुसार 400 से अधिक पुलिसकर्मी व सुरक्षा बल जंगल में घुसे हैं। अभी भी सुरक्षा बल जंगल में ही हैं और नक्सलियों की तलाश कर रहे हैं। बता दें, शाम ढलने के बाद शुक्रवार को सुरक्षा बलों ने ऑपरेशन रोककर जंगल में ही जमे हुए हैं। इधर लोहरदगा जिला के पेशरार थाना क्षेत्र के बुलबुल जंगल में शुक्रवार को नक्सलियों द्वारा आईडी ब्लास्ट करने के बाद गुमला जिला की पुलिस अलर्ट हो गई है। जनजातीय बहुल गांवों में जल्द दिखेगा विकास। केंद्रीय जनजातीय मामलों के मंत्री अर्जुन मुंडा ने अपने मंत्रालय के वर्ष 2021-22 से लेकर 25-26 तक के मंत्रालय के कार्य योजना के बारे में विस्तृत जानकारी दी। जारी बयान में केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने कहा कि प्रधानमंत्री के विजन को ध्यान में रखते हुए जनजातीय कार्य मंत्रालय एक लक्ष्य निर्धारित कर रहा है ताकि जनजातीय गांवों का सीधा विकास हो। उन्होंने कहा कि नए उत्साह और नए लक्ष्य के साथ छत्तीस हजार चार सौ अट्ठाईस जनजातीय बहुल गांवों के एकीकृत विकास के लिए चिन्हित किया गया है। शिक्षा, स्वास्थ्य सुरक्षा, पोषण और रोजगार को ध्यान में रखकर आगामी योजनाओं का क्रियान्वयन होगा। जनजातीय कार्य मंत्रालय में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में जनजातीय समाज के समग्र विकास की दृष्टि से कार्य आरंभ हुआ है।
बिजली तार की चपेट में आने से नीलगाय सहित नाबालिग की मौत। कोडरमा जिला अंतर्गत चंदवार थाना क्षेत्र के चौराही के पास स्थित रघुवाटाड़ गांव में गुरुवार की देर रात करंट की चपेट में आने से किसान के बेटे की मौत हो गई, जबकि किसान व उसका एक अन्य पुत्र गंभीर रूप से घायल हो गया। वहीं करंट लगने से एक नीलगाय की भी मौत हुई है। हादसा खेत में लगी गेहूं की फसल को जंगली जानवरों से बचाने के लिए लगाए गए तार की करंट के चपेट में आने से हुई। हादसे के बाद गांव व आसपास के इलाके में मातम सा माहौल है। पुलिस ने मृतक के शव को कब्जे कर पोस्टमार्टम के लिए सदर अस्पताल भेज दिया है। मगही और भोजपुरी को लेकर राजनीतिक जारी। आजसू पार्टी जिला स्तरीय नियुक्ति हेतु आयोजित होने वाली प्रतियोगिता परीक्षा में क्षेत्रीय भाषाओं की सूची में मगही और भोजपुरी को शामिल करने के विरोध में सात मार्च को विधानसभा का घेराव करेगी। पार्टी की जिला प्रभारियों की शुक्रवार को पार्टी कार्यालय में हुई बैठक में इस कार्यक्रम में अधिक से अधिक कार्यकर्ताओं के शामिल करने का टास्क सौंपा गया। बैठक को संबोधित करते हुए पार्टी के केंद्रीय अध्यक्ष सुदेश महतो ने कहा कि राज्य की नीति और निर्णयों में झारखंडी भावना और आम आवाम की भागीदारी को जगह नहीं मिल रही। इसके विरोध में पार्टी सड़क पर उतरेगी। जोहार परियोजना से किसानों की आय हो रही दोगुनी। Jharkhand में छोटे एवं सीमांत किसानों के खेतों तक सिंचाई की सुविधा पहुँचाने के मुश्किल कार्य को सोलर पंप माउंटेन साइकिल के जरिए आसान बनाया गया है। जिन खेतों तक साधारण पंप से पानी पहुंचाना मुश्किल होता था, आज जोहार परियोजना के माध्यम से उत्पादक समूह की महिलाएं साइकिल आधारित सोलर पंप से खेतों तक आसानी से सिंचाई सुविधा उपलब्ध करा रही है। इसकी बानगी खूंटी के कहरा स्थित सांगोर गांव में देखी जा सकती है। यहाँ की 33 महिलाएं सोलर सिंचाई के माध्यम से उच्च गुणवत्ता की सब्जियों का उत्पादन कर रही है। निजी स्कूलों की मनमानी का कैसे लगेगा रोक? निजी स्कूलों की मनमानी पर शिकंजा लगाने तथा अभिभावकों की अपील पर सुनवाई के लिए Jharkhand शिक्षा न्यायाधिकरण का गठन किया गया है, लेकिन इस न्यायाधिकरण में अध्यक्ष व सदस्य नहीं होने से लगभग एक माह से सुनवाई ठप है। यहाँ शिकायतों के आवेदन तो लिए जा रहे, लेकिन उन पर कोई सुनवाई नहीं हो रही। भारतीय प्रशासनिक सेवा के पूर्व पदाधिकारी के विद्यासागर का कार्यकाल खत्म होने के बाद Jharkhand शिक्षा न्यायाधिकरण के अध्यक्ष का पद पिछले वर्ष 13 दिसंबर से ही रिक्त है। मनरेगा से संबंधित शिकायतों का अब त्वरित निष्पादन। राज्य में मनरेगा के तहत होने वाले कार्यों की गड़बड़ियों की शिकायतों का अब आसानी से समाधान हो सकेगा। मनरेगा के कार्यों में पारदर्शिता लाने के लिए जिन उन्नीस लोकपालों का चयन किया गया था, उन्हें शुक्रवार को अपने अपने जिला में कामकाज संभाल लिया है। इन लोकपाल का मुख्य कार्य राज्य, प्रखंड, पंचायत एवं ग्राम स्तर पर मनरेगा के अंतर्गत विभिन्न माध्यमों से प्राप्त शिकायतों का मनरेगा के प्राविधान के अनुरूप निष्पक्ष जांच कर त्वरित समाधान करना है। लोकपाल का काम मनरेगा के कार्यों में पारदर्शिता लाना होता है। लोकपाल न सिर्फ योजनाओं की मॉनिटरिंग करेंगे, बल्कि इससे जुड़ी शिकायतों का भी समाधान करेंगे।
Jharkhand में कोरोना के दो सौ इकसठ नए केस मिले हैं, जबकि 400 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। Jharkhand में कुल एक्टिव केस की संख्या दो हज़ार इक्यानवे है। भारत में अड़तालीस हज़ार एक सौ तिरासी नए केस मिले, जबकि एक लाख पैंतीस हज़ार पाँच सौ अड़सठ मरीज स्वस्थ भी हुए। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या छः लाख पाँच हज़ार नौ सौ सड़सठ है। पारा शिक्षकों की तरह बीआरपी सीआरपी की भी बनेगी नियमावली। पारा शिक्षकों की तरह समग्र शिक्षा अभियान के तहत ही कार्यरत प्रखंड साधन सेवियों बीआरपी तथा सीआरपी के लिए भी सेवा शर्त नियमावली बनाई जाएगी। साथ ही इनके भी मानदेय में वृद्धि की जाएगी। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के मंत्री जगरनाथ महतो ने इसे दूसरे राज्यों में लागू नियमावली को मंगाकर अध्ययन करने के निर्देश पदाधिकारियों को दिए। उन्होंने इसे लेकर पदाधिकारियों को फाइल भी बढ़ाने को कहा। मंत्री ने शुक्रवार को बीआरपी सीआरपी की मांगों व उनकी समस्याओं पर स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग व Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद के पदाधिकारियों तथा बीआरपी सीआरपी महासंघ के साथ बैठक के क्रम में ये निर्देश दिए। जिज्ञासा विज्ञान महोत्सव में छात्र दिखाएँगे अपनी क्रिएटिविटी। सीबीएसई ने अपने विद्यार्थियों की रचनात्मक क्षमता को और विकसित करने की पहल की है। इसके तहत बोर्ड विद्यार्थियों के लिए जिज्ञासा विज्ञापन महोत्सव की शुरुआत की गई है। इसके लिए राष्ट्रीय स्तर के साइंटिफिक क्रिएटिविटी कंपटीशन का आयोजन होगा। इसमें भाग लेने और विजेता बनने पर विद्यार्थियों को सीएसआईआर इनोवेशन अवार्ड दिया जाएगा। सीबीएसई इस प्रतियोगिता को विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय भारत सरकार के अधीन council for scientific and industrial research के साथ मिलकर आयोजित कर रहा है। प्रतियोगिता में पहला पुरस्कार एक लाख रुपए, दूसरा पचास हजार, वहीं तीसरा तीस हजार और चौथा बीस हजार और पांचवा दस हजार रुपये का है। मोराबादी में पचहत्तर घंटे के भीतर वेस्ट मटेरियल से बनाए जाएँगे कुर्सी बेंच। मोराबादी स्थित ऑक्सीजन पार्क के सामने मैदान को पर्यावरण फ्रेंडली जगह के रूप में विकसित किया जाएगा। यह कार्य पचहत्तर घंटे के भीतर किया जाएगा। दरअसल Ranchi नगर निगम और Ranchi स्मार्ट सिटी कॉरपोरेशन आज़ादी का अमृत महोत्सव के तहत इस क्षेत्र का सौंदर्यीकरण करने वाला है। निगम व स्मार्ट सिटी कॉरपोरेशन ने प्लेस मेकिंग मैराथन टू के लिए इस जगह को चिन्हित किया है। इसके तहत यहाँ वेस्ट मटेरियल का इस्तेमाल कर कुर्सी व बेंच का निर्माण किया जाएगा। इसके साथ ही पेड़ों के बीच सेल्फी पॉइंट भी बनाए जाएँगे। मॉब लिंचिंग विधेयक पर रोक लगाने की राज्यपाल से मांग। जनजातीय सुरक्षा मंच के प्रतिनिधिमंडल ने शुक्रवार को राज्यपाल रमेश बैस से मुलाकात की। नेतृत्व मंच के संयोजक संदीप उरांव ने किया। इस दौरान Jharkhand विधानसभा द्वारा पारित Jharkhand भीड़ हिंसा व भीड़ लिंचिंग निवारण विधेयक पर रोक लगाने की मांग की गई। प्रतिनिधिमंडल ने कहा कि पारित विधेयक द्वारा भारत के संविधान में प्राप्त संवैधानिक अधिकारों से Jharkhand राज्य के जनजातीय समाज को वंचित करने का प्रयास किया जा रहा है।
मंत्री आलमगीर ने उत्तराखंड में किया कांग्रेस का चुनाव प्रचार। कांग्रेस विधायक दल के नेता और ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम ने शुक्रवार को उत्तराखंड विधानसभा चुनाव में अपने पार्टी प्रत्याशी के पक्ष में चुनाव प्रचार किया। उन्होंने भगवानपुर विधानसभा क्षेत्र के खेलपुर में कांग्रेस प्रत्याशी ममता राकेश के पक्ष में प्रचार करते हुए कहा कि कांग्रेस ही एक पार्टी है जो देश में विकास कर सकती है। उन्होंने मतदाताओं से ममता राकेश के पक्ष में वोट डालने की अपील की। Ranchi के दुकानों में लगे सीसीटीवी कंट्रोल रूम से जुड़ने लगे। राजधानी में दुकानों के बाहर रोड फेस में लगे सीसीटीवी को पुलिस के कंट्रोल रूम से जोड़ा जा रहा है। अभी तक सात से आठ दुकानों के सीसीटीवी को कंट्रोल रूम से जोड़ भी दिया गया है। राजधानी में दुकानों के बाहर रोड फेस की ओर सीसीटीवी लगाने और उसे कंट्रोल रूम से जोड़ने की पहल जिला प्रशासन की ओर से की गई है। दो महीने में आवास पूरा नहीं करने पर होगी कार्रवाई। Ranchi के डीडीसी विशाल सागर ने तमाड़ प्रखंड का दौरा किया। उन्होंने प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण, बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर आवास योजना तथा मनरेगा की पंचायत वार समीक्षा की। प्रखंड समन्वयक और सभी पंचायत सचिव तथा जन सेवक को फटकार लगाते हुए निर्देश दिया है कि दो महीने के अंदर सभी आवास को पूर्ण करना है। जब तक आवास पूर्ण नहीं किया जाएगा तब तक वेतन रोकने का आदेश दिया गया है। Ranchi के 48 आंगनबाड़ी केंद्र में भर्ती। राजधानी के 48 आंगनबाड़ी केंद्रों में सेविका और सहायिका के रिक्त पद भरे जाएंगे। इसे लेकर Ranchi जिला प्रशासन की ओर से तैयारी शुरू कर दी गई है। Ranchi के विभिन्न प्रखंडों में रिक्त आंगनबाड़ी केंद्रों में 9 से 28 फरवरी तक अलग अलग तिथि में आम सभा का आयोजन किया जाना है। गढ़वा जिला में तिल का लड्डू खाने से दो और बच्चियों की मौत, दो अब भी गंभीर। गढ़वा में शुक्रवार को जहरीला लड्डू तथा चूड़ा खाने से दो बच्चियों की मौत हो गई, वहीं दो की हालत गंभीर है। घटना श्री बंशीधर नगर थाना के मरचवार गांव की है। श्री बंशीधर थाना क्षेत्र में ही बुधवार को मरचवार से करीब पाँच किलोमीटर दूर कुशदंड गांव में भी तिलकुट चूड़ा खाने से एक बच्चे की मौत हो गई थी और तीन बीमार हो गए थे। यह जांच का विषय है कि खाद्य पदार्थ जहरीले हो गए थे अथवा किसी ने चूड़ा लड्डू में जहर मिला दिया था। रुपेश हत्याकांड के विरोध में हिंदू संगठनों का प्रदर्शन। हजारीबाग जिले में बरही से लगभग 15 किलोमीटर दूर दुलमहा गांव में 6 फरवरी को सरस्वती पूजा विसर्जन में शामिल होने जा रहे किशोर रुपेश पांडे की मारपीट में हुई मौत के बाद घटना में शामिल लोगों को सजा दिलाने की मांग को लेकर कई हिंदू संगठन सड़क पर उतरकर प्रदर्शन कर रहे हैं। इसी क्रम में चैनपुर प्रखंड मुख्यालय में हिंदू जागरण मंच, बजरंग दल व विश्व हिंदू परिषद के कई कार्यकर्ताओं ने विरोध प्रदर्शन किया।
सीएम Hemant ने पद का दुरुपयोग किया, हाई कोर्ट में पीआईएल दाखिल। पत्थर खदान लीज मामले में सीएम Hemant Soren की मुश्किलें बढ़ सकती है। Jharkhand High court में उनके खिलाफ जनहित याचिका दाखिल की गई है। प्रार्थी शिवशंकर शर्मा की ओर से अधिवक्ता राजीव कुमार ने पीआईएल दाखिल किया है। याचिका में कहा गया है कि Hemant Soren मुख्यमंत्री और वन पर्यावरण मंत्री भी हैं। उन्होंने स्वयं पर्यावरण क्लियरेंस के लिए आवेदन दिया और खनन पट्टा हासिल कर लिया। ऐसा करना पद का दुरुपयोग है और जनप्रतिनिधि अधिनियम का उल्लंघन है, इसलिए इस मामले की सीबीआई जांच होनी चाहिए। रघुवर दास का बयान, Hemant सरकार में जिहादी ताकतों का हौसला बढ़ा। भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष एवं पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास ने हजारीबाग के बरही में रुपेश पांडे के परिजनों से मुलाकात की। इस दौरान उन्होंने Hemant सरकार पर जमकर हमला बोला। उन्होंने कहा कि सत्रह वर्षीय रुपेश पांडे की नृशंस हत्या हुई है, भीड़ द्वारा टारगेट कर उसे पीटा गया। उन्होंने कहा कि Hemant सरकार में जिहादी ताकतों का मन बढ़ गया है। यह हत्या Hemant सरकार की तुष्टिकरण राजनीति का नतीजा है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए, साथ साथ वीडियो को एक लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.